साथ मेरा मेरा मेरबानी जिनको समझ मेरा बात वो थोड़ा हमाले चैनल से दूर रहे हैं वो इशु यह कि सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब करें साथ ही पहलाइक उनको पेस्ट करके आल करें ताकि इस तरह की नोडिफिकेशन बासानी आप लोग ले सकें डो मिसाल इशु बहुत साथ लोग पूछ रहे हैं कि हमारे पास डो मिसाल नहीं है तो फिर हम क्या करें किसका लगा या फिर हमें रिजिस्ट्रेशन करवानी है तो क्या करना चाहिए इसका क्या प्रासेस है सिंपल प्रासेस है आप लोग वो सबसे पहले जो रिजिस्ट्रेशन लोग इन होती है साइन अप होता है वो आप लोग रिजिस्ट्रेशन करनी है आपके पास डो मिसाल अपना नहीं है तो आप उनका लगा सकते है जो आपके गार्डन है या फिर फादर है या बड़ा भा जो इना वो अप्लोड करें सीग होगा कि जब आपकी एडमिशन हो जाएगी नेक्स पोर्शन इसके बाद होगा सबसे पहले होगा साइन आप रिजित सेशन प्लिट हो जाएगी बैसिक उसके बाद आप लोगों को चालान की इन्फॉरमेशन देनी है उसके बाद नेक्स आप की information garden की देनी है जो भी garden आप लोग लिखेंगे तो भाई है या फिर आपका मामू है या फिर कोई भी मतल्बादर है बाब नहीं या फिर ऐसे कुछ जो भी garden जो आपको संभालता है तो उनका आपको लिखना है ठीक है हाँ उनका लिखते हैं जिनका domicile बना हुआ है ठीक है ज जो आपकी personal information होगी वो आप complete करके domicile को upload कर देंगे save and next जो है वो उनको करेंगे final last हमारा है entry test जब entry test होगी उसके बाद आगे जो selection होगी subject selection की subject selection के बाद departments और भी आगे जो documents की requirement हो फिर upload होंगे तो यहां तक जो है अभी registration complete होई है तो आगे जो भी registration test के बाद होगी फिर वो आगे selection आप लोग कर सकते हो so I think that domicile issue जो है वो solo हो गया है आप लोगो समझ में आगे जो भी garden है जो भी आपका भाई भैन मामू बाप मदर जो भी है वो आप लोगों को लिखना है और उनका ही जो relation है वो भी लिख देना है और domicile उनका देना है लाजमी है और फिलाल जो है आप लोग यहां पे end करते हम इस वीडियो के यहां पे end करते हैं ताके आप लोगों को बात समाज में आ गई है domicile issue भी आपका setup हो जाएगा उसके बाद जो भी issue आ रहा है वो आप लोग बताए हाँ सबसे पहले और भी एक comments आई थी कि भाई जो सबसे हम पहले से ही registered हैं तो हम क्या करें उसके बाद ह हमें भी apply करना है आपका sign up पहले से ही हो गया है मतलब login है आप लोगों को दुबारा जो है वो नीचे right side के उपर जो है वो उपर तीन dots है वहां से आप लोगों को form fill up कर देना है registration आगे वाली जो भी है वो complete कर देनी है वो आपका new account आगे वाला हो जाएगा यह जो final है पहले के वाला है वो missing हो जाएगा ठीक है